नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है chamatkari Totke में। इस चैनल पर हम आपके लिए लेकर आते हैं बहुत सारी रोचक जानकारी जो आपके जीवन की कठिनाइयों को दूर करने में मदद करती है। तो आइए जानते हैं कुछ ऐसी ही रोचक जानकारी कि पति पत्नी अगर छोटी छोटी बातों का ध्यान रखें तो जीवन में खुशियां बनी रहेंगी। लेकिन दोस्तों, उससे पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस के अपडेट मिलते रहेंगे। अक्सर पति या पत्नी का क्रोध बड़े विवाद को जन्म देता है। क्रोध हमेशा ही नुकसानदायक होता है। इस भाव में व्यक्ति सही गलत का फर्क भी भूल जाता है। गुस्से में कई बार ऐसे शब्द बोल दिए जाते हैं जो लंबे समय तक तकलीफ पहुंचाते हैं। वैवाहिक जीवन में जीवन साथी के क्रोध का जवाब शांति के साथ देना चाहिए। यदि एक व्यक्ति गुस्से में है तो दूसरे को शांत रहकर बात को संभालने का प्रयास करना चाहिए। दोनों ही क्रोधित हो जाएंगे तो बात बिगड़ना तय है। आइए जानते हैं प्रसिद्ध दार्शनिक सुकरात के वैवाहिक जीवन से जुड़े बहुत ही प्रचलित एक किस्से के बारे में। किस प्रकार सुकरात ने गुस्से में रहने वाली पत्नी को शांत किया, ये है चर्चित किस्सा। महान यूनानी दार्शनिक सुकरात के व्यवहार में अहंकार नहीं था। वो बहुत लोकप्रिय, अत्यंत सहज, सहनशील और विनम्र स्वभाव के थे। नम्र स्वभाव के सुकरात की पत्नी बहुत गुस्से वाली थी। छोटी छोटी बात पर लड़ाई कर लिया करती थी, लेकिन सुकरात शांत ही रहते थे। वे उनके तानों का कोई जवाब नहीं देते और दुर्व्यवहार की अति हो जाने पर भी कोई जवाब नहीं देते। जब पत्नी ने सुकरात पर डाल दिया एक घड़ा पानी। जी हाँ दोस्तों, एक बार सुकरात अपने शिष्यों के साथ घर के बाहर बैठे थे। किसी महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा चल रही थी। तभी घर के अंदर से उनकी पत्नी ने किसी काम के लिए उन्हें आवाज लगाई, लेकिन सुकरात चर्चा में इतने खोए हुए थे कि पत्नी की आवाज पर उनका ध्यान ही नहीं गया। सुकरात को पत्नी ने कई बार पुकारा, लेकिन वे खोए रहने के कारण सुन नहीं पाए। अब पत्नी का गुस्सा चरम पर पहुंच गया। उसने शिष्यों के सामने ही एक घड़ा पानी लाकर सुकरात पर डाल दिया। ये देखकर शिष्यों को बहुत बुरा लगा। सुकरात शिष्यों की भावना समझकर शांत स्वर में बोले, देखो मेरी पत्नी कितनी उदार है। इस भीषण गर्मी में मेरे ऊपर पानी डालकर मुझे शीतलता प्रदान करने की कृपा की। और पत्नी का क्रोध हो गया शांत। अपने गुरु की सहनशीलता देख शिष्यों ने श्रद्धा के साथ प्रणाम किया और पत्नी का क्रोध भी हो गया शांत। पत्नी के गुस्से का जवाब सज्जनता से देने पर उसका क्रोध शांत हो जाता है और बड़े विवाद की स्थिति नहीं बनती। घर में शांति बनाए रखने के लिए इस बात का ध्यान रखना आवश्यक है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी जो जुड़ी थी पति पत्नी के सुखद जीवन के लिए। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। देखते रहिए chamatkari Totke. लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।